चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी दोस्तों का LAyer3 Education में। चलिए शुरू करते हैं आज का मिनी टेस्ट। हम लोगों ने अभी तक आपके बयालीस मिनी टेस्ट कर लिए हैं। आज आप लोगों का तिरालीसवां फोर्टी थ्री वाला मिनी टेस्ट है, जो आपकी एग्जाम आने वाली है संविदा शिक्षक वर्ग दो मेंस। उसके लिए हम लोग डेली यहाँ पर सवा आठ बजे प्रीमियर आपका होता है, जिसमें पूरे बीस क्वेश्चन हम लोग अलग अलग चैप्टर से करते हैं। ठीक है, चलिए इसके अलावा अभी दीपा दीपावली ऑफर चल रहा है, तो कोई दोस्त सारे चैप्टर अगर पढ़ना चाहे तो केवल फोर डबल नाइन में पूरे एक साल के लिए आपको कोर्स अवेलेबल हो जाएगा, जो कि आपको मिलेगा LAyer3 Education app पर। ठीक है, तो आप ये ऐप डाउनलोड करिएगा LAyer3 Education। अभी आपका ऑफर चल रहा है फोर डबल नाइन में पूरे एक साल की वैलिडिटी के लिए दो सौ से दो सौ पचास के वीडियो के आसपास आपको मिलेंगे, जिसमें सारे चैप्टर बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ाए गए हैं। तो आप लोग सारे चैप्टर पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का मिनी टेस्ट। आज का मिनी टेस्ट थ्री डी बेस्ड रहेगा, है ना, यानी कि सारे जो क्वेश्चन है वो to D three D based रहेंगे, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर वन आप सभी दोस्त पढ़िएगा ध्यान से, करिएगा क्या लिखा हुआ है। ठीक है, एक मिनट, ठीक है, ठीक ठाक दिख रहा होगा मेरे ख्याल से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन, एक बेलन के आंतरिक पृष्ठ का क्षेत्रफल एक हज़ार छप्पन वर्ग सेंटीमीटर है तथा ऊंचाई सोलह सेंटीमीटर है, तो उसका आयतन ज्ञात कीजिए। चार ऑप्शन है आपके सामने, ए बी सी डी। करिएगा सॉल्व और आंसर लाइएगा, क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा। ठीक है, कोशिश करिएगा सारे दोस्त आंसर करने की, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है। ठीक है, सॉल्व करिए। ठीक है, यहाँ पर आपको सबसे ज़रूरी चीज़ है कि बेलन यानी कि सिलेंडर का फॉर्मूला अगर आपको याद है, है ना, आंतरिक पृष्ठ या वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का, तो उससे आप लोगों को रेडियस मिल जाएगी और रेडियस से आप आयतन पे जा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, तो वो होता है टू पाई आर एच। क्या होता है? Two pi R H. उसके बराबर आपको दे रखा है एक हज़ार छप्पन। ठीक है, तो यहाँ टू पाई की वैल्यू आपकी बाईस बटा सात इंटू रेडियस का आर और हाइट आपकी कितनी है सोलह उसने दे रखी है, बराबर में आप एक हज़ार छप्पन लिख दो। यहाँ से सारी चीज़ें आर को अगर इधर छोड़ दे तो उधर एक हज़ार छप्पन के गुणे में ये सात चला जाएगा। ठीक है, नीचे आपका आ जाएगा दो गुणा बाईस गुणा सोलह। ठीक है, ये आपकी रेडियस आ जाएगी। यहाँ से अगर आप सॉल्व करें तो दो से अगर काटे दो पंजे दस, दो दूनी चार और एक बचा दो आठ सोलह, और सोलह से कट रहा होगा सोलह तिया अड़तालीस, फिर चार बचा सोलह तिया अड़तालीस, और यहाँ से ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह दूना बाईस और तीन सात इक्कीस बटा दो, तो रेडियस कितनी आ रही है आपकी, इक्कीस बटा दो आ रही है। अब आपसे पूछा गया है आयतन या फिर कहें तो वॉल्यूम, वॉल्यूम आपसे पूछा गया। वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। तो पाई यानी कि बाईस बटा सात, आर का स्क्वायर मतलब इक्कीस बटा दो गुणा इक्कीस बटा दो, और हाइट जो है वो आपकी कितनी है, सोलह है, ठीक है। तो दो दूनी चार, चार से चार बार चार चौक सोलह, सात से करें सात या इक्कीस, और यहाँ करें बाईस या छाछठ इंटू इक्कीस चौक चौरासी, ठीक है। अब यहाँ छाछठ इंटू चौरासी आपको करना है, क्या आंसर आपका बनेगा, तो यहाँ चार चौक चौबीस का चार हासिल लगा दो, चार चौक चौबीस दो छब्बीस, ठीक है। फिर आठ से करें आठ चौक अड़तालीस का आठ हासिल लगा चार, आठ चौक अड़तालीस चार बावन, ठीक है। तो यहाँ पर चार आठ छः चौदह हासिल लगा एक, चार चार और पाँच, फिर पाँच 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 चार चार, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो आपका बनेगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर बन जाएगा दोस्तों। क्लियर है यहाँ तक? उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर टू पर हम लोग चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, पढ़ना ध्यान से, समझना, करने की कोशिश करना। क्वेश्चन नंबर टू लिख रहा है कि किसी शंकु को पिघलाकर उसे समान आधार वाले यानी कि सेम बेस वाले बेलन के रूप में परिवर्तित किया गया। यदि बेलन की ऊंचाई सात सेंटीमीटर है तो शंकु की ऊंचाई यानी कि कोन की हाइट जो है वो कितनी होगी, बीस, इक्कीस, चौदह या तेरह? बताइएगा क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा। कोशिश करिएगा आंसर लाइएगा सारे दोस्त, ठीक है। क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, चेक करना है, टाइम में करना है, चालीस से है ना। यहाँ पर आपको सभी फॉर्मूले थ्री डी के जितने भी फॉर्मूले हैं वो सब याद होना चाहिए। फॉर्मूले अगर याद होंगे तो ही क्वेश्चन बन पाएंगे, अदरवाइज नहीं बन पाएंगे दोस्तों, ठीक है। चलो देखो, तो शंकु को पिघला करके बेलन बना रहे, तो एक चीज अपने दिमाग में बिठा लेना है आपको कि जो भी चीज पिघला करके दूसरी चीज बना रहे हैं तो दोनों का आयतन या वॉल्यूम सेम रहेगा। यानी कि अगर आप शंकु को पिघला करके बेलन बना रहे हैं तो यहाँ पर दोनों का वॉल्यूम सेम रहेगा। शंकु आपको पता ही है ये इस प्रकार की आकृति होती है, ठीक है, बेलन या इस प्रकार की आकृति, तो इसको पिघला करके ये बना रहे हैं मतलब दोनों का वॉल्यूम सेम रहेगा। इसका वॉल्यूम होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, जबकि इसका केवल होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। समान आधार हो गया मतलब रेडियस दोनों की सेम है, है ना, हाइट जरूर अलग अलग है। अब यहाँ पर आप पाई से ये पाई काट सकते हैं, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर काट सकते हैं, क्योंकि अगर समान आधार है, दोनों का बेस सेम है तो रेडियस भी सेम रहेगी। क्लियर हो गया।
अब यहाँ से एक बटा तीन और हाइट इसकी कितनी है, शंकु की हाइट, शंकु की हाइट तो ज्ञात करनी है, इसकी हाइट है सात, ठीक है, इसकी हाइट है सात, तो यहाँ सात हो जाएगा। इधर आपका एक बटा तीन गुणा हाइट, तो ये तीन उधर जा करके गुणा में चला जाएगा, तो उसकी जो हाइट है वो कितनी हो जाएगी, सात तिया इक्कीस हो जाएगी। तो इसका सही जवाब जो आपका बनेगा वो बनेगा ट्वेंटी वन, वो बनेगा इक्कीस। बोलो क्लियर है? ऐसे आप लोगों को करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे हम लोग मूव करते हैं, देखिएगा, पढ़िएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोगों के सामने ये रहा, देखना क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर थर्ड कि 48 मीटर लंबे, 16.5 मीटर चौड़े और 4 मीटर गहरे गड्ढे के कितने भाग को मिट्टी से भरा जा सकता है जो 4 मीटर व्यास तथा 56 मीटर लंबी बेलनाकार सुरंग से प्राप्त होती है। एक बटा नौ, दो बटा नौ, तीन बटा नौ और चार बटा बताना है। क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा? तो यहाँ पर आयताकार आपकी जो है ना, इस तरीके से सुरंग जो है, बेलनाकार सुरंग जो है, उससे आयताकार गड्ढा भर रहे हैं, मतलब एक तरीके से वही हो गया है ना, वॉल्यूम बराबर वाली बात हो गई। ठीक है, क्वेश्चन को पढ़ना है, समझना है, करने की कोशिश करना। ठीक है, चलो देखो, तो ये यूँ कह रहा है कि एक गड्ढा है, है ना, इस तरीके का, मतलब घनाभ के आकार का गड्ढा है, ठीक है, इस प्रकार का गड्ढा है। इसका कितना हिस्सा, मतलब इसमें कितनी मिट्टी आप भर सकते हैं जो कि किससे निकली है, इस प्रकार की बेलनाकार सुरंग से निकली है। ठीक है, अब इसमें से कितनी मिट्टी निकली है तो इसका क्या आयतन रहेगा, वो इसका इस इसका जो टोटल मिट्टी निकलेगी वो इसका कितना भाग भर पाएगी। तो वो एक तरीके से कह रहा है कि जो आपका सुरंग है ना, वो जो सुरंग से सुरंग का जितना भी आयतन है वो उस घनाभ के कितने आयतन के बराबर है, एक तरीके से ये आपसे बोल रहा है। तो सुरंग जो है वो बेलन के आकार की है, तो बेलन का जो आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, तो पाई रेडियस का स्क्वायर, रेडियस क्या है चार मीटर अगर व्यास है तो रेडियस दो मीटर रहेगी ना, ठीक है, और हाइट जो है या लंबाई जो है वो छप्पन है, ठीक है, तो आर का स्क्वायर यानी कि pi into sorry pi r square यानी कि दो गुणा दो है ना, तो हाइट छप्पन हो गई। अब बटे में क्या करेंगे, बटे में हम इसका आयतन लेंगे, तो इसका आयतन क्या होता है, घनाभ का लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, बस और क्या, इस तरीके से करेंगे। और क्या, यहाँ सात से आप काट लीजिए, सात आठ छप्पन, ठीक है, सोलह पॉइंट पाँच।
सोलह पॉइंट पाँच को आप एक तरीके से सोलह दूना बत्तीस, तैंतीस बटा दो लिख लीजिए, तैंतीस बटा दो, और दो से दो बार इसको काट लीजिए, ठीक है। इस दो से ये दो कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आठ से कट जाएगा, आठ छंग अड़तालीस, ठीक है, आठ से आठ छंग अड़तालीस कट गया, ठीक है। और क्या बच रहा है, दो से ये कट गया, दो तिया छः, ठीक है, और ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह तिया तैंतीस, तीन तिया नौ, तो दो बटा नौ आ रहा है, ठीक है। दो बटा नौ भाग भरा जा सकता है, तो इसका सही जवाब जो होगा वो होगा दो बटा, क्लियर है क्या? ऐसे आप लोग कर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर पर आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर लिखा है, सोलह सेंटीमीटर व्यास तथा दो सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलन से बारह बराबर आयतनों वाली गेंद बनाई गई, प्रत्येक गेंद का व्यास कितना होगा? दो सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर या रूट तीन सेंटीमीटर, ठीक है। करिएगा, क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, ठीक है। चलिए देखो, यहाँ पर 16 सेंटीमीटर व्यास तथा 2 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले बेलन से बराबर 12 गेंदें बनाई जा रही है। तो यहाँ पर आपको ये समझना होगा कि जो बेलन है वो उसका आयतन बराबर होगा 12 गेंदों के, ठीक है। और गेंद का आयतन क्या होता है पता ही है आपको, गेंद का आयतन होता है four upon three pi r cube, pi r cube, और इधर बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो पाई से तो पाई आपका कट जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आर स्क्वायर यानी कि 16 सेंटीमीटर व्यास है तो रेडियस कितनी होगी, आठ, आठ गुणा आठ इंटू हाइट कितनी है दो सेंटीमीटर, इधर बारह गुणा चार बटा तीन और पाई से पाई तो कट ही गया, आर का क्यूब वही आपको ज्ञात करना है, ठीक है। अब यहाँ से आप कर सकते हैं तीन चौक बारह है ना, चार चार से आठ आठ को दो दो बार काट लो, इधर आर का क्यूब है इधर दो का क्यूब है, तो आर बराबर कितना आ रहा है, दो आ रहा है, लेकिन आपसे व्यास पूछा है तो दो सेंटीमीटर नहीं होगा, आपका आंसर कितना होगा, चार सेंटीमीटर होगा। इसका बिल्कुल सही जवाब जो आप लोगों का बनेगा वो बनेगा चार सेंटीमीटर। क्लियर है क्या?
ऐसे आप लोगों को करना है, इस तरीके से आपको आंसर लाना है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आप लोग मूव करिएगा, नज़र डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि कुछ तीन सेंटीमीटर त्रिज्या तथा चार सेंटीमीटर ऊंचाई वाले शंकुओं को पिघलाकर एक छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाला गोला बनाया गया, तो उन शंकुओं की संख्या ज्ञात कीजिएगा, बारह, चौबीस, अड़तालीस या छः। ठीक है, ठीक है, चलिए कर लिया होगा आपने। शंकुओं की संख्या बताना है, तो यहाँ पर देखो शंकु का जो आयतन होगा या शंकुओं का जो आयतन होगा, शंकु गुणा यहाँ पर शंकु का आयतन गुणा संख्या बराबर है गोले का आयतन। ठीक है, है ना। अब शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, और शंकुओं की संख्या एक्स मान लेते हैं। गोले का जो वॉल्यूम होता है वो होता है four upon three pi r. बस ये आपको ध्यान, यहाँ से देख लो जिसका जो है, जैसे पाई से पाई कट जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, आर का स्क्वायर यानी कि इसका शंकु का आर का स्क्वायर कितना है, तीन सेंटीमीटर त्रिज्या है, तीन का स्क्वायर नौ, हाइट कितनी है चार इंटू एक्स, और इधर फोर इंटू are का क्यूब, इधर छः त्रिज्या है तो छः का क्यूब, छः गुणा छः गुणा, ठीक है। अब आप यहाँ से चार से तो चार काट ही लोगे, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। और और यहाँ नौ से आप ये नौ उधर लेते जाओ, एक्स बराबर होगा छः गुणा छः गुणा छः बटा नौ, तो तीन तिया नौ, तीन दूना छः, तीन दूना छः, छः दूनी बारह, बारह दूना चौबीस। तो कितने शंकुओं को पिघला कर, तो यहाँ पर चौबीस, बारह दूना चौबीस शंकुओं को पिघला कर बनाया जा सकता है। इसका बिल्कुल सही जवाब जो बनेगा वो बनेगा चौबीस। क्लियर है क्या दोस्तों? ऐसे आप लोगों को करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आप लोग लीजिएगा। हाँ, इसके अलावा अभी आपका दीपावली ऑफर चल रहा है, तो जिन दोस्तों को सारे चैप्टर पढ़ना है तो फोर डबल नाइन में अभी सारे चैप्टर आपको मिल जाएंगे। कहाँ? LAyer3Education ऐप पर, ठीक है। ये ऐप आप Download करिएगा, अभी ऑफर चल रहा है मात्र फोर डबल नाइन में पूरे एक साल के लिए, है ना। वैलिडिटी एक साल है पूरी। तो आप लोग सारे चैप्टर बड़े आराम से, बड़े शानदार तरीके से एक बार पढ़ सकते हैं पूरा सिलेबस, और साथ ही साथ जो मेंस का सिलेबस आएगा वो भी इसी में ऐड होगा, ठीक है, है ना। अभी तो जो सिलेबस है, वैसे तो सारे वीडियोस हैं, लेकिन सिलेबस में कुछ नया आता है मेंस के लिए तो वो भी इसमें ऐड ज़रूर होगा। आप लोग आराम से इसको ज्वाइन करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं दोस्तों, पढ़िएगा इसे ध्यान से क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किसी बेलन की ऊंचाई छः मीटर है, के दोनों शीर्ष पृष्ठ के क्षेत्रफल के योग का तीन गुना उसके वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का दो गुना है, तो आधार की त्रिज्या ज्ञात कीजिएगा। बताइएगा क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा। ठीक है, ठीक है, चलिए अब यहाँ पर बात हो रही है बेलन की ऊंचाई दे रखी है आपको, और बेलन के दोनों शीर्ष पृष्ठ, मतलब ये बेलन है आपका इस तरीके से, ठीक है, तो इसका जो शीर्ष पृष्ठ है, ये शीर्ष पृष्ठ जो है इसका एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। ये भी शीर्ष पृष्ठ अगर उल्टा करते तो ये भी दोनों शीर्ष पृष्ठ का area pi r square pi r square. अब दो, दोनों शीर्ष पृष्ठ के योग का, दोनों शीर्ष पृष्ठ का योग अगर करें तो pi r square plus pi r square, तो टू पाई आर स्क्वायर, इसके योग का तीन गुना, इसके योग का जो तीन गुना है वो वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल का दो गुना है। का वक्र पृष्ठ जो है, वक्र पृष्ठ क्या होता है इसका टू पाई आर एच, इसका भी दो गुना है, मतलब इंटू टू करेंगे ये फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, फोर पाई आर एच है ना, four pi two pi r h का double four pi r h, इधर तीन का करें तीन दूना सिक्स पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ से आप क्या क्या काट सकते हैं, यहाँ से आप पाई से पाई काट सकते हैं, ठीक है, और उसने त्रिज्या पूछी है जबकि ऊंचाई तो सेम है, ऊंचाई कितनी है इसकी, यहाँ पर छः रखें एन टू are का स्क्वायर और इधर फोर एन टू आर तो है ही सही, और एन टू हाइट कितनी है इसकी, हाइट है छः, ठीक है, तो यहाँ से अगर आप देखें तो छः से छः आपका कट जाएगा और आर स्क्वायर से आर कट जाएगा, तो आर बराबर आ रहा है चार मीटर, तो इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा आपका चार मीटर। बोलो क्लियर है क्या दोस्तों? ऐसे आप लोगों को करना है, इस तरीके से आप लोगों का आंसर बन जाएगा, ये आप लोगों से बोला गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन पे हम लोग चलते हैं, पढ़िएगा ध्यान से, करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन, किसी शंकु की ऊंचाई तथा व्यास का अनुपात, इस शंकु की ऊंचाई तथा व्यास का अनुपात तीन दो है तथा आयतन एक हज़ार अठहत्तर घन सेंटीमीटर है, तो ऊंचाई आप ज्ञात कीजिएगा सात सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर, इक्कीस सेंटीमीटर या अट्ठाईस सेंटीमीटर। ठीक है, चेक करिएगा क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करें।
सॉल्व करना क्या आंसर आपका बन रहा है। ठीक है, चलो देखो बड़ा आसान है, यहाँ से आप सीधे आंसर कर सकते हैं। उसने पूछा है ऊंचाई, ऊंचाई का रेशो दे रखा है यहाँ पर तीन। अब तीन से कौन सी संख्या कटती है बोलो? तीन से एकमात्र संख्या कटती है वो है इक्कीस, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा इक्कीस। बाकी आप पूरा करना चाहे तो भी हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बस आप आ, शंकु के आयतन का फॉर्मूला रखिएगा, उसमें थ्री एक्स टू एक्स रखिएगा, उससे बन जाएगा। बाकी आंसर आपका इक्कीस ही आएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं, ध्यान दीजिएगा क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर एट पढ़ना। एक बच्चा छः सेंटीमीटर त्रिज्या तथा 24 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले शंकु को एक गोले के रूप में परिवर्तित करता है तो गोले की त्रिज्या क्या होगी वो आपको बताना है। 6 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर, 24 सेंटीमीटर या 48 सेंटीमीटर। चेक करना है क्या आंसर आपका बन जाएगा। ठीक है, कोशिश करिएगा। चलिए कर लिया होगा आपने। देखो शंकु को पिघला करके गोले के रूप में परिवर्तित कर रहे हैं तो सीधी सी बात है कि शंकु का जो आयतन होगा, शंकु का वॉल्यूम जो होगा वो गोले का आयतन या स्फीयर के आयतन के बराबर होगा। तो शंकु का आयतन जो होता है दोस्तों वो होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, जबकि इसका होता है four upon three pi r cube. Clear. अब यहाँ से आप थ्री से थ्री कैंसिल, पाई से पाई कैंसिल, ठीक है, सॉरी पाई से पाई कैंसिल, फोर तो रहेगा। अब आर स्क्वायर इसकी कितनी है, छः सेंटीमीटर दी जाए तो छः गुणा छः, हाइट कितनी है इसकी चौबीस है। अब उधर आपका आ रहा है आर का क्यूब और चार, तो चार छंग चौबीस तो छः आ रहा है, तो आर का क्यूब बराबर छः का क्यूब, तो आर बराबर छः हो रहा है, बस और क्या, यही ये आपका आंसर हो जाएगा। तो आर बराबर आ रहा है आपका छः सेंटीमीटर। क्लियर है क्या दोस्तों? इस तरीके से आप लोगों को करना है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे मूव करते हैं, देखिएगा क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़िएगा, समझिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पे नजर डालना आप।
36 मीटर लंबा तथा 2 मिलीमीटर व्यास वाले तार को पिघलाकर एक गोला बनाया गया, तो गोले की त्रिज्या सेंटीमीटर में ज्ञात कीजिएगा। 2.5, 3, 3.5 या 4। ठीक है, यहाँ पर यूनिट का ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा, वो मीटर में है, वो मिलीमीटर में है, ये सेंटीमीटर में पूछा है। तीनों को आपको सेम करके फिर आंसर करना है। ठीक है, ठीक है, चलिए देखो यहाँ पर आपको आ, एक तार को पिघलाना है। तार जो है बेलन के आकार का होता है, बेलन को पिघला करके गोला बना रहे हैं। तो यहाँ पर बेलन का आयतन यानी कि पाई आर स्क्वायर एच जो है वो बराबर रहेगा four upon three pi r cube के। ठीक, अब यहाँ छत्तीस मीटर लंबाई है, मतलब हाइट इसकी छत्तीस मीटर है। ठीक है, पाई से पाई आप काट लें, कोई दिक्कत ही नहीं है। रेडियस का स्क्वायर यानी कि छत्तीस दो मिलीमीटर व्यास है इसका, तो एक मिलीमीटर जो है वो आपकी त्रिज्या हो जाएगी, है ना। तो एक का स्क्वायर तो एक ही रहेगा। बस मिलीमीटर से आप लोग ये ध्यान रखिएगा कि आपको सेंटीमीटर में बदलना है, तो महेंद्र सिंह धोनी वाली ट्रिक में अपनों को पता है कि सेंटीमीटर यहाँ आता है, मिलीमीटर यहाँ आता है। तो यहाँ से यहाँ जाने के लिए दस का भाग लगाते हैं, तो एक मिलीमीटर बराबर एक बटा दस सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर में बदलना है तो दस, एक बटा दस, एक बटा दस कर लो। ठीक है, हाइट जो है वो आपकी छत्तीस मीटर है, छत्तीस मीटर लंबाई है, लेकिन मीटर को सेंटीमीटर में बदलना है तो यहाँ पर मीटर होता है, मीटर से सेंटीमीटर में आना है तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, तो छत्तीस गुणा सौ, ठीक है, बराबर इधर है आपका four upon three into r का क्यूब, ये आपका इसमें रहेगा। ठीक है, बस यहाँ आप दस इंटू दस, सौ से सौ काट लें, ठीक है, चार से कर लें, चार नम छत्तीस, और ये नौ इंटू तीन कर लें इधर सत्ताईस, तो सत्ताईस आ रहा है आर का क्यूब, यानी कि आर जो है वो कितनी रहेगी, तीन रहेगी, तीन का क्यूब भी होता है सत्ताईस, यहाँ पर तीन सेंटीमीटर इसका बिल्कुल सही जवाब आपका बन जाएगा। क्लियर है दोस्तों, ऐसे आप लोगों को करना है, इस तरीके से आंसर लाना है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन पर आप लोग नजर डालिएगा, करने की कोशिश करिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन पढ़ना ध्यान से, क्या लिखा हुआ है। लिखा है दोस्तों, किसी शंकु के आधार का व्यास चार सेंटीमीटर तथा ऊंचाई टू रूट थ्री, दो रूट तीन सेंटीमीटर है, तो तिर्यक ऊंचाई यानी कि स्लैंट हाइट, जो तिर्यक ऊंचाई होती है वो कितनी होगी, पाँच सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर या दो रूट तीन सेंटीमीटर या तीन सेंटीमीटर। बताइएगा क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, चेक करिएगा।
ठीक है, चलिए कर लिया होगा आप लोगों ने। देखो यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई कभी भी पूछे तो आपका जो शंकु होता है वो इस प्रकार की आकृति होती है, ठीक है। इसमें ये जो हाइट है इसको आपको स्लेंट हाइट बोला जाता है, यही आपकी स्लेंट हाइट होती है तिर्यक ऊंचाई। ये हाइट होती है एच, ये होती है रेडियस। कभी भी स्लेंट हाइट निकालना हो तो स्लेंट हाइट का स्क्वायर जो होता है वो हाइट के स्क्वायर प्लस रेडियस के स्क्वायर के बराबर होता है, यानी कि पाइथागोरस प्रमेय ही है एक तरीके से। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो यहाँ पर समकोण त्रिभुज या राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। तो राइट एंगल ट्रायंगल जब भी बनता है तो ये कर्ण होता है, तो कर्ण का स्क्वायर आपने दसवीं कक्षा में पढ़ा होगा, है ना, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, ये आपका होता है, ठीक है। तो बड़ा आसान है, यहाँ पर आधार का स्क्वायर यानी कि आधार का व्यास चार सेंटीमीटर है, तो ये व्यास चार है पूरा, तो रेडियस दो हो जाएगी, तो दो का स्क्वायर प्लस रेडियस क्या है, आ, आ, यहाँ पर ऊंचाई उसने दे रखी है ना, रेडियस तो ये है ही सही। अच्छा मैंने हाइट की जगह रेडियस लिख दिया, कोई बात नहीं। दो का स्क्वायर और हाइट कितनी है, two root three, two root three का स्क्वायर बराबर होगा स्लेंट हाइट के स्क्वायर के। तो टू रूट थ्री का स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार इंटू तीन, क्योंकि रूट तीन का स्क्वायर रूट तीन इंटू रूट तीन होगा, तीन हो जाएगा, चार तिया बारह प्लस दो का स्क्वायर चार, तो सोलह हो गया। तो सोलह किसका स्क्वायर होता है, तो स्लेंट हाइट कितनी हो जाएगी, चार। तो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर जो आपका बनेगा दोस्तों वो बनेगा चार सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर बी जो आपका बन रहा है वो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर बन जाएगा। क्लियर दोस्तों, इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। उससे पहले एक जानकारी, आप लोगों में से कोई दोस्त बच गया हो जिसने कोर्स ज्वाइन नहीं किया हो तो दीपावली ऑफर अभी खत्म होने वाला है कल, तो जिनको भी ज्वाइन करना है फोर डबल नाइन में कर सकते हैं। सारे चैप्टर इसमें पढ़ाए गए हैं, कोर्स की वैलिडिटी एक साल रहेगी, ठीक है। साथ ही साथ ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आपको ध्यान रखना है, डाउनलोड करना है LAyer3 Education app. ये ऐप आप इंस्टॉल करिएगा, यहाँ पर पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे नज़र डालना दोस्तों, करने की कोशिश करना क्या लिखा हुआ है। किसी शंकु के आधार की त्रिज्या तथा ऊंचाई पाँच बारह के अनुपात में है। यदि शंकु का आयतन तीन सौ चौदह से ही दो बटा सात सेंटीमीटर हो, तब शंकु की तिर्यक ऊंचाई या स्लेंट हाइट जो अभी हमने निकाली है वो आपको ज्ञात करना है, ठीक है। क्या आंसर आप लोगों का बन जाएगा, कोशिश करिएगा, आंसर लाइएगा सारे दोस्त।
क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है, चेक करिएगा। ठीक है, चलिए देखो, हाँ ये क्वेश्चन तो डायरेक्ट ही हो रहा था कि अगर त्रिज्या ऊंचाई पाँच बारह के अनुपात में है तो आपकी तिर्यक ऊंचाई तेरह होगी, तो तेरह सेंटीमीटर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आप बिना कुछ किए, अगर आपको ट्रिपलेट याद है, ट्रिपलेट यानी कि तीन चार पाँच है ना, एक होता है ट्रिपलेट आपका पाँच बारह तेरह, ठीक है, एक आपका होता है सात चौबीस पच्चीस, ठीक है, आप एक होता है नौ चालीस इकतालीस, ठीक है। ये ट्रिपलेट अगर आप याद रख लेते हैं तो बड़ा आसान रहेगा। जैसे पाँच बारह देखा तो पता है तेरह आपका ये होगा ही सही, ठीक है, ये आप लोग याद रख सकते हैं, इससे बहुत काम आपका आसान हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे नज़र डालिएगा, आप लोग करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाली गेंद को पिघलाकर पाँच मिलीमीटर, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, पाँच मिलीमीटर त्रिज्या वाली छोटी गेंदें बनाई गई तो उन गेंदों की संख्या ज्ञात कीजिएगा। आठ हज़ार चार सौ या आठ सौ या एक सौ पच्चीस, क्या आंसर आपका बन जाएगा। यहाँ मिलीमीटर और सेंटीमीटर का ज़रूर आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, चेक करिएगा क्या आंसर आपका बन रहा है। ये वही है कि आपको गोले को पिघलाकर आप जो है, है ना, गेंद को पिघलाकर छोटी छोटी गेंदें, मतलब आप गोले को पिघलाकर गोला ही बना रहे हैं, बस ये है कि आपको संख्या ज्ञात करनी है। तो देखो संख्या का मैंने अलग से बताया था आपको, जब भी संख्या ज्ञात करनी हो तो पिछले कुछ सेशन में हमने देखा था कि संख्या कभी भी ज्ञात करनी हो तो बड़ा आयतन आप ऊपर लिख दीजिए, ठीक है, और छोटा आयतन आप नीचे लिख दीजिए, ठीक है। बस बड़े गोले का जो आयतन है वो दस सेंटीमीटर त्रिज्या है उसकी, तो दस सेंटीमीटर त्रिज्या होगी तो फोर अपॉन थ्री पाई, दस सेंटीमीटर त्रिज्या है तो दस का क्यूब, दस का क्यूब कितना होगा एक हज़ार।
बस यहाँ पर भी नीचे भी फोर अपॉन थ्री पाई तो होगा ही सही, लेकिन उसकी जो रेडियस है वो पाँच मिलीमीटर है, तो पाँच मिलीमीटर है मतलब पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच तो होगा, लेकिन नीचे आप मिलीमीटर से सेंटीमीटर बदलने के लिए बटे दस बटे दस बटे दस भी इसमें करेंगे, ठीक है। फोर अपॉन थ्री पाई से फोर अपॉन थ्री पाई खत्म, दस इंटू दस इंटू दस तो ऊपर चला जाएगा, तो हज़ार तो ये हो ही गया। पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच तो एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस इंटू यहाँ पर कितनी बार कटेगा एक सौ पच्चीस से चार आठ बार कटेगा, या फिर एक काम करो पाँच पाँच पच्चीस से कर लो, पच्चीस चौक सौ चालीस, पाँच से आठ बार, आठ आठ इंटू हज़ार, तो आठ हज़ार गेंदों की संख्या बनेगी। इसका सही जवाब जो होगा वो होगा आठ हज़ार। क्लियर है क्या दोस्तों? बस आपको यहाँ पर यूनिट का ज़रूर ध्यान रखना है, अदरवाइज आप पाँच इंटू पाँच इंटू पाँच करेंगे तो उससे एक सौ पच्चीस आ जाएगा, है ना, इस तरीके से। तो ज़रूर आप ध्यान रखिएगा कि मिलीमीटर से सेंटीमीटर में कैसे बदलते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ कि एक सेंटीमीटर बराबर कितने किलोमीटर, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि किलोमीटर से सेंटीमीटर, सेंटीमीटर से मीटर, मीटर से मिलीमीटर, मिलीमीटर से सेंटीमीटर, डेकामीटर, डेसीमीटर, हेक्टोमीटर, हेक्टोग्राम, ये सब आपको क्लियर होना चाहिए। ये वर्ग तीन में बहुत बार पूछे गए थे, ठीक है। तो ये हमको यूनिट एंड मेजरमेंट वाला जो चैप्टर है वो आप लोग ज़रूर पढ़िएगा एक बार, यूट्यूब पे अवेलेबल है, उसमें आपको ट्रिक बताई गई है, उससे बहुत अच्छे से ये चैप्टर आपका बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आप लोग देखना दोस्तों, करने की कोशिश करना क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन लिख रहा है चौवालीस सेंटीमीटर भुजा वाले घन में से चार सेंटीमीटर व्यास वाली कितनी छोटी गोलियां बनाई जा सकती है, ठीक है। दो हज़ार चार सौ इक्यावन, दो हज़ार पाँच सौ इकतालीस, दो हज़ार पाँच सौ चौदह या दो हज़ार चार सौ पंद्रह, ठीक है, बताइएगा क्या आंसर आपका बन जाएगा। ये घन में से अब गोला बनाना है, वही है संख्या अगर आपको ज्ञात करना है, ठीक है, तो बड़ा आयतन बटे छोटा आयतन कर दीजिएगा, आपका आंसर जो है वो बन जाएगा, ठीक है। चेक करिएगा क्या आंसर आपका बन रहा है, ठीक है। चलो देखो यहाँ पर अगर आपको संख्या पूछी है तो आप ध्यान दीजिएगा कि संख्या कभी भी निकालना है तो आप बड़ा आयतन ऊपर लिखिएगा, छोटा आयतन नीचे लिखिएगा, ठीक है। अब बड़ा आयतन गोले का है, चौवालीस सेंटीमीटर भुजा वाला घन है, तो उस घन का आयतन क्या होता है, चौवालीस गुणा चौवालीस गुणा चौवालीस, जबकि नीचे जो है वो आपका होगा चार सेंटीमीटर व्यास वाली कितनी गोलियां, तो फोर अपॉन थ्री पाई यानी कि बाईस बटा सात।
और आर का क्यूब, तो चार सेंटीमीटर व्यास है तो दो का क्यूब, तो दो गुणा दो गुणा, बस इसको सोल्व करना है। ये तीन इंटू सात जो है ये इक्कीस आपका ऊपर चला जाएगा, आप यहाँ इक्कीस कर लीजिए, यहाँ से इक्कीस हट गया। अब यहाँ से आप चार से ग्यारह बार, ग्यारह से दो बार, ठीक। अब दो से दो दूनी चार, चार से ग्यारह बार, दो दूनी चार, चार से ग्यारह बार, तो ग्यारह इंटू ग्यारह एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस इंटू इक्कीस, इक्कीस से कम इक्कीस का एक, हासिल लगा दो, इक्कीस दूना बयालीस ने दो, चौवालीस का चार, बयालीस ने दो, चौवालीस का चार, हासिल लगा चार, इक्कीस में इक्कीस ने चार, पच्चीस, पच्चीस इकतालीस आ रहा है। पच्चीस इकतालीस कहाँ है, ये रहा। तो ऑप्शन नंबर बी जो आपका बनेगा ना दोस्तों, वो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर आपका बन जाएगा। बोलो क्लियर है क्या? ऐसे आप लोगों को करना है, इस तरीके से आपको आंसर लाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं मेरे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आप लोग नज़र डालना, करने की कोशिश करना क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पढ़ना ध्यान से। और आज का सेशन अच्छा लग रहा हो, आप देख रहे हैं तो ज़रूर यहाँ तक अगर आप पहुँच गए हैं तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों और शेयर भी करिएगा अगर आप लोग डेली ये क्लासेस देख रहे हैं, है ना। किसी बेलन की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर तथा ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर, उसे पिघलाकर एक मिलीमीटर त्रिज्या तथा एक सेंटीमीटर ऊंची शंकु में परिवर्तित किया गया, तो शंकु की संख्या ज्ञात कीजिएगा, कितने शंकु उससे बनाए जा सकते हैं ये आपको बताना है। चार सौ पचास, तेरह सौ पचास, आठ हज़ार पाँच सौ या तेरह हज़ार पाँच सौ, बताइएगा क्या आंसर आपका बन जाएगा। सॉल्व करना, सॉल्व करना क्या आंसर आपका बन रहा है, चेक करना। ठीक है, चलो देखो, जब भी संख्या आपको ज्ञात करना है तो मैंने अभी आपको बताया कि संख्या अगर आपको निकालनी है, शंकुओं की संख्या निकालनी है, तो बस ये ध्यान रखना कि बड़ा आयतन ऊपर आएगा, छोटा आयतन नीचे आएगा। ठीक, बड़ा आयतन बेलन का होगा, बेलन का आयतन होता है pi R square, R square यानी कि त्रिज्या तीन है तो तीन का स्क्वायर नौ, और हाइट है आपकी पाँच सेंटीमीटर बस। नीचे एक मिलीमीटर की त्रिज्या है, है ना। नीचे जो हम शंकु बना रहे हैं, शंकु का आयतन क्या होता है, एक बटा तीन पाई, और आर का स्क्वायर यानी कि एक मिलीमीटर, तो एक मिलीमीटर होता है सेंटीमीटर बदलने के लिए एक बटा दस स्क्वायर, are का स्क्वायर एक बटा दस इंटू एक बटा दस इंटू हाइट, हाइट जो है उसकी कितनी है, एक सेंटीमीटर है, बस एक ही है। चलो ठीक है, तो यहाँ से आप जो कर सकते हैं, पाई से पाई काट सकते हैं आप, तीन गुणा दस गुणा दस ऊपर चला जाएगा तो तीन सौ ऊपर चला जाएगा बस। तो नौ बजे पैंतालीस, पैंतालीस इंटू तीन एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस और दो जीरो तो तेरह हज़ार पाँच सौ। तो यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब जो आपका बन रहा है वो बन रहा है ऑप्शन नंबर डी मेरे दोस्तों। क्लियर है क्या? ऐसे आप लोगों को करना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे हम लोग मूव करते हैं, नजर डालिएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे क्या लिखा हुआ है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, एक बेलनाकार पात्र पानी से पूर्णतः भरा हुआ है, पूरे पानी को संग्रह करने के लिए उसी व्यास और ऊंचाई वाले कितने शंकु आवश्यक होंगे? मतलब उसी बेलन बेलनाकार पात्र में जितना पानी भरा है उस पानी को भरने के लिए ऐसे कितने शंकु हमको आवश्यक होंगे, कितने शंकुओं की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो संख्या आपको निकालना है वापस से। ठीक है, बड़ा आसान है। यहाँ पर अगर दोनों का फॉर्मूला आपको पता है तो आंसर आप बड़ी आसानी से कर लेंगे, कोई भी दिक्कत उसमें नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, चलिए देखो, यहाँ पर आपको संख्या चाहिए तो बड़ा आयतन बटे छोटा आयतन, बड़ा आयतन बेलन का तो यानी कि पाई आर स्क्वायर एच, छोटा आयतन शंकु का यानी कि एक बटा तीन pi r square h, pi r square h से पाई आर स्क्वायर एच खत्म, एक बटा तीन में से तीन ऊपर चला जाएगा, कितनी संख्या है यानी कि तीन। यानी कि आप यूं समझ लीजिए कि एक बेलन बराबर होता है तीन शंकुओं के। ठीक है, एक बेलन का जितना आयतन होता है वो तीन शंकुओं के आयतन के बराबर होता है। बस इतना सा आपको ध्यान रखना है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आप लोग चाहें तो मध्य प्रदेश शिक्षक वर्ग दो के लिए मैथ्स का पूरा कोर्स मिल जाएगा स्पेशल मेंस के लिए, केवल फोर डबल नाइन में अभी चल रहा है दीपावली स्पेशल ऑफर, जो कि कल आपका ख़त्म हो जाएगा। तो जिन दोस्तों को ज्वाइन करना है वो डाउनलोड करें LAyer3Education App. ये ऐप आप अपने मोबाइल में इंस्टॉल करें और वहाँ पर उसके स्टोर ऑप्शन में जा कर के आप लोग फोर डबल नाइन में कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो बहुत ही शानदार कोर्स है, सारे चैप्टर इसमें बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाए गए हैं। अगर आप लोग एक बार मैथ्स अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, है ना, ये आपकी और किसी भी एग्जाम में भी काम आएगा। मतलब आप किसी और एग्जाम के लिए भी तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी मैथ्स के जितने चैप्टर आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे चैप्टर इस कोर्स में अवेलेबल हैं। बहुत अच्छे से, बहुत बेसिक से पढ़ा रखा है। जिन दोस्तों को ज्वाइन करना है ज़रूर करें। बाकी आज यहीं तक रखते हैं। पंद्रह क्वेश्चन आपको कैसे लगे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इन पंद्रह में से आपके कितने मार्क्स आए हैं, कितने फॉर्मूला आप भूल गए थे जो आज रिवाइज हुए हैं। ठीक है, क्लास बिल्कुल हेल्पफुल लगी हो तो ज़रूर से वीडियो को लाइक करें। बाकी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक अलविदा। Thank you so much दोस्तों, धन्यवाद, गुड नाइट।